दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। चले जानते हैं Bihar की ताज़ा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको Bihar की ताज़ा खबर रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली बड़ी खबर, देर रात तक सिवान आ सकता है ओसामा, अभी तक चार केस दर्ज हैं। पूर्व सांसद और बाहुबली नेता रहे शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब को राजस्थान के कोटा में पुलिस ने गिरफ्तार किया है। धारा एक सौ इक्यावन में उसे गिरफ्तार किया गया है। कोटा के रामगंज मंडी थाने में पुलिस ने ओसामा के साथ उसके दो साथियों को भी पकड़ा है। ओसामा को लाने के लिए सिवान की पुलिस भी रवाना हो चुकी है। देर रात तक ओसामा को सिवान लाया जा सकता है। बड़ी खबर, Bihar में पंचायती राज विभाग में तीन हजार पाँच सौ उनसठ पंचायत सचिव पदों की भर्ती, इंटर पास करें आवेदन 9 नवंबर तक डेट है। बता दें कि पंचायत सचिव की सरकारी नौकरी के इच्छुक या फिर Bihar में बारहवीं पास सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के लिए काम की खबर है। Bihar सरकार के पंचायती राज विभाग में लेवल तीन के पदों के अंतर्गत पंचायत सचिव के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है। इस भर्ती की अधिसूचना के मुताबिक कुल तीन हजार पाँच सौ बत्तीस पदों पर भर्ती की जानी है। इनमें सत्रह सौ छियालीस पद अनारक्षित हैं और जिसके लिए अन्य राज्य के उम्मीदवार भी आवेदन कर सकते हैं। वहीं कुल पदों की संख्या में पैंतीस फीसदी यानी एक हजार बाईस पद महिला उम्मीदवारों के लिए आरक्षित किया गया है। बड़ी खबर, Bihar में नए राशन कार्ड धारकों के लिए अच्छी खबर। बता दें कि मुफ्त में मिलेगा गैस कनेक्शन। नए राशन कार्ड धारकों को उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त रसोई गैस कनेक्शन Bihar में दिया जाएगा। पटना जिले में इसकी शुरुआत हो चुकी है और इसको लेकर आमजन के बीच व्यापक प्रचार प्रसार किया जा रहा। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने जिला स्तरीय उज्ज्वला समिति की बैठक में यह निर्देश दिया है। डीएम ने जनसंवाद स्थलों पर भी इसके लिए शिविर लगाने को कहा है। एक और बड़ी खबर की बात करें तो शहीद सिपाही की जान लेने वाले बदमाशों का एनकाउंटर पांच साल पहले भी अपराधी को मारकर पुलिसकर्मी की हत्या का बदला Bihar पुलिस ने लिया था। वैशाली जिले में हाजीपुर मुजफ्फरपुर एनएच 22 पर सराय के सूरज चौक के निकट वाहन जांच के लिए रोकने पर भाग रहे दुस्साहसी अपराधियों ने पीछा करने पर एक सिपाही के सीने में ताबड़तोड़ चार गोलियां मारकर हत्या कर दी थी। हालांकि बाइक सवार दोनों अपराधियों को पुलिस ने पीछा कर दबोच लिया। बाद में इन दोनों ने हिरासत से भागने की कोशिश की तो पुलिस ने दोनों को मार गिराया। मृत सिपाही अड़तीस वर्षीय अमिताभ बच्चन सराय थाने में पदस्थापित थे और वो मुंगेर जिला निवासी गणेश सिंह के पुत्र थे। मारे गए अपराधी पिंटू कुमार एवं सत्यप्रकाश गया के बुनियादगंज निवासी थे और दोनों अपराधी की उम्र 20 से 25 वर्ष के बीच थी। बड़ी Bihar में मिल रहा प्रमोशन, सुप्रीम कोर्ट से उल्टा फैसला आएगा तो हो सकता है रद्द। Bihar सरकार ने राज्य कर्मी के लिए बड़ा फैसला किया है। लंबे अरसे के बाद Bihar सरकार अपने कर्मियों और अधिकारियों को प्रमोशन दे रही है। करीब सात साल के बाद फिर से राज्य सरकार के कर्मचारियों और अधिकारियों को नियमित प्रमोशन और उच्च स्तर का वेतनमान मिलेगा। सरकार के इस फैसले से राज्यकर्मी के बीच खुशी का माहौल जरूर है, लेकिन उनके मन में एक सवाल अभी भी चल रहा है कि अगर प्रमोशन मिलने के बाद कोर्ट का कुछ ऐसा फैसला आता है जो इस निर्णय के खिलाफ हो तो फिर क्या होगा? क्या सरकार उस स्थिति में प्रमोशन रद्द कर देगी? तो ऐसा माना जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अगर उस तरह के फैसले आते हैं तो फिर प्रमोशन को रद्द किया जाएगा। बड़ी खबर, राज्य कर्मी को मिलने लगा प्रमोशन, सामान्य प्रशासन से हुई है इसकी शुरुआत। बता दें कि राज्य कर्मियों की पदोन्नति की नई व्यवस्था के तहत उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार देने की शुरुआत हो गई है। सामान्य प्रशासन विभाग ने दो सूचियां जारी की है। स्क्रीनिंग समिति की अनुशंसा के आधार पर पहली सूची में सात और दूसरी सूची में दो राज्य कर्मियों को प्रमोशन दिया गया है। सबसे पहले Bihar सचिवालय लिपिकीय सेवा के सात निम्न वर्गीय लिपिकों को पुनरीक्षित वेतन स्तर चार का कार्यकारी प्रभार देते हुए उच्च वर्गीय लिपिक के रूप में प्रमोशन दिया गया है। वहीं आयुक्त कार्यालय सहरसा में पदस्थापित एक कर्मी सामान्य प्रशासन विभाग में कार्यरत चार कर्मी को प्रमोट किया गया है। बड़ी खबर, Bihar में बड़ा सियासी हलचल, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का अचानक जदयू दफ्तर जाना और फिर रात में लालू यादव से मुलाकात ने बढ़ाई ये धड़कन। बता दें कि Bihar में देर रात अचानक लालू यादव से मिलने नीतीश कुमार पहुंच गए और इससे सियासी पारा हाई हो गया है। दोनों नेताओं के मुलाकात के बाद इस तरह की अटकलें लगने लगी है। अटकलें यह लगाई जा रही कि लोकसभा चुनाव में सीट शेयरिंग को लेकर दोनों नेताओं ने मुलाकात की है। हालांकि अभी इस पर कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की भी उपस्थिति होने की बात सामने आई है। बड़ी खबर, तेज प्रताप यादव ने सम्राट चौधरी की हैसियत पर उठाया सवाल। जातीय गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद सियासत शुरू है। लालू यादव ने जातीय गणना को लेकर बड़ा बयान दिया था और ट्वीट कर कहा था कि कैंसर का इलाज सिरदर्द की दवा खाने से नहीं होगा। इस पर सम्राट चौधरी ने कहा था कि लालू यादव खुद ही जातीय उन्माद का कैंसर हैं। तेज प्रताप यादव ने सम्राट चौधरी के इस बयान पर निशाना साधते हुए कहा कि सम्राट चौधरी की हैसियत क्या है। तेज प्रताप का कहना है कि लालू यादव के सामने सम्राट चौधरी की कोई हैसियत नहीं है। बड़ी खबर, बीजेपी नियोजित शिक्षकों के पक्ष में एक बार फिर से आक्रामक है। राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए परीक्षा लेने का विरोध हुआ तेज। Bihar में चार लाख से अधिक नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए राज्य सरकार ने सक्षमता परीक्षा लेने का निर्णय किया है और शिक्षक इसका विरोध कर रहे हैं। इधर भारतीय जनता पार्टी भी नियोजित शिक्षकों के हित में आवाज बुलंद करने की रणनीति बना रही है। पिछले दिनों शिक्षा विभाग के द्वारा कई छुट्टियां रद्द कर दी गई थी। इस मामले में बीजेपी की जीत हुई थी और बीजेपी ने छुट्टियां वापस करवा ली थी। बड़ी खबर, Bihar में जाति आधारित गणना की रिपोर्ट सामने आई है। तब से एनडीए इसके आंकड़े को लेकर लगातार सवाल उठा रहा। अलग अलग जाति से आने वाले समाज की आबादी को जानबूझकर कम दिखाने का आरोप लगाया जा रहा और जातिगत सर्वे की रिपोर्ट के खिलाफ पूर्व डिप्टी सीएम रेणु देवी की अगुवाई में नोनिया, बिंद और बेलदार समाज के लोगों ने पटना के गर्दनी बाग में एक दिवसीय धरना दिया और इनका साफ कहना है कि सर्वे में उनकी जाति की संख्या को काफी कम दिखाया गया। रेणु देवी ने कहा कि हमारी जाति की संख्या मात्र साढ़े तीन प्रतिशत बताई गई है, जो कि काफी कम है। उनका दावा है कि उनकी जाति की संख्या सात फीसदी से ज्यादा है।
बड़ी खबर, Bihar में जातीय सर्वे को लेकर बीजेपी की नई डिमांड, कहा कि बाढ़ डिमांड आंकड़े जारी हों। सुशील मोदी ने कहा कि जब सर्वे के आंकड़े पर सवाल उठ रहे हैं तो कई जातियां ठगा हुआ महसूस कर रही है, तब बाढ़ बार आंकड़ा का प्रकाशन ही संदेह दूर कर सकता है और इसे जारी करना बेहद आसान है, क्योंकि अब आंकड़ों का विश्लेषण संभव नहीं है। एसटीडी जैसे एसटीडी को आरआरबी शिक्षकों के लिए वार्ड वार डेटा सामग्री उपलब्ध करवाई गई है ताकि वो इसके आधार पर रणनीति तैयार कर पाए। सुशील मोदी ने नीतीश सरकार से मांग की है कि बाढ़ के मुताबिक सभी का आंकड़ा जारी करें। बड़ी खबर, नवरात्र में उपवास रखते हुए प्रशिक्षण के लिए पहुंच रहे शिक्षकों ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। शिक्षकों का कहना है कि उपवास के दौरान जब सनातन धर्म के लोग सात्विकता का बहुत ज्यादा ख्याल रखते हैं, सरकार ने एक साजिश के तहत यह ट्रेनिंग रख दी है। भाजपा ने शिक्षकों की आवाज को ताकत देते हुए कहा कि राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू यादव के इशारे पर सनातन के खिलाफ यह सब किया जा रहा। टीपीएसए संयोजक राजू सिंह ने कहा कि दुर्गा पूजा के दौरान 16 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक प्रशिक्षण की व्यवस्था विभाग के द्वारा की गई है और इसको लेकर शिक्षकों में भारी नाराजगी है। शिक्षकों के पूजा पाठ में व्यवधान उत्पन्न हो गया है। नवरात्र के दरमियान शिक्षक विशेष सात्विकता का ध्यान रखते हैं। प्रशिक्षण संस्थान में पूजा करने का भी कोई व्यवस्था नहीं किया गया है। बड़ी खबर, Bihar राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ के आह्वान पर अनिश्चितकालीन हड़ताल जारी है। और बता दें कि Bihar राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ के मसौढ़ी प्रखंड अध्यक्ष सुजाता कुमारी ने डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर वादा तोड़ने का आरोप लगाया। सुजाता ने कहा कि चुनाव के समय तेजस्वी यादव ने वादा किया था कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को सरकारी कर्मी घोषित करने के साथ साथ मानदेय भी बढ़ाया जाएगा। चुनाव खत्म होने के बाद न सरकारी सेवक का दर्जा दिया गया और न ही मानदेय बढ़ाया गया। चुनाव में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव लगातार मंचों पर भाषण देने के दौरान आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को आश्वासन दिया करते थे। बड़ी खबर, जातीय सर्वे के वार्ड वार आंकड़ा को लेकर सुशील मोदी का बड़ा आरोप, कहा कि आरजेडी और जेडीयू जैसे सत्तारूढ़ दलों को जातीय सर्वे के वार्ड वार आंकड़े चुपचाप उपलब्ध करवा दिए गए हैं ताकि वो इसके आधार पर चुनावी रणनीति बना पाए। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि सरकार को विधानसभा सत्र का इंतजार किए बिना प्रत्येक वार्ड के जातीय सर्वे की रिपोर्ट जारी करनी चाहिए ताकि सच सामने आए। जातीय सर्वे को लेकर राज्यसभा सांसद ने कहा कि क्या ये आंकड़ों में गड़बड़ी का प्रमाण नहीं है कि 11 साल में किन्नर, हिजड़ा या थर्ड जेंडर की संख्या बढ़ने की बजाय चालीस हजार और भी कम हो गई। बड़ी खबर, नीतीश कुमार ने कुशवाहा नेताओं को फिर से दिया धोखा। पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा ने जेडीयू के नेताओं का फिर से उड़ाया मजाक, कहा कि आप तो हाथ पसारे रह गए। जिस राज्य की राजनीति जाति आधारित है वहां पर हर निर्णय जाति के चश्मे से देखना स्वाभाविक है। उपेंद्र कुशवाहा ने विधान परिषद सदस्यता से इस्तीफा दिया। इसके बाद खाली सीट को ब्राह्मण उम्मीदवार डॉक्टर राजवर्धन आजाद से भर दिया गया। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर सवाल उठाना शुरू हो चुका है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन दिनों अति पिछड़ों को और भी अधिक अधिकार देने की बात करते हैं। जनगणना रिपोर्ट में अति पिछड़ों की सबसे ज्यादा आबादी यानी छत्तीस फीसदी आई है। इसके बावजूद नीतीश कुमार ने सबसे पहले जो निर्णय किया है एमएलसी बनाने का, उसमें भी अति पिछड़ों को धोखा दिया गया।
बड़ी खबर, नवरात्रि में टीचर ट्रेनिंग पर सियासी बवाल, गिरिराज सिंह ने कहा कि हिंदू धर्म का अपमान कर रहे नीतीश कुमार। रिपोर्ट्स के मुताबिक Bihar एजुकेशनल डिपार्टमेंट के आदेश को लेकर शिक्षक संघ के संयोजक ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। वहीं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने Bihar सरकार पर निशाना साधा और शिक्षकों के विरोध में तुगलकी फरमान जारी करने का आरोप लगाया। 15 अक्टूबर से नवरात्र शुरू हो चुका है और सूचना एवं जनसंपर्क विभाग Bihar सरकार की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि 16 से 21 अक्टूबर के बीच गया जिले में शिक्षकों की आवासीय ट्रेनिंग होगी। बड़ी खबर, हत्या की कोशिश के मामले में अनंत सिंह फिर से हुए बरी। रेलवे ऑफिस में हुई थी गोलीबारी, ए के सैंतालीस केस में है जेल में बंद। हत्या की कोशिश के मामले में मोकामा के पूर्व विधायक अनंत कुमार सिंह को साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया गया। सांसदों विधायकों के खिलाफ दर्ज आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए गठित पटना सिविल कोर्ट स्थित विशेष कोर्ट ने फैसला सुनाया। ए के सैंतालीस रखने के मामले में अनंत सिंह अभी पटना के बेऊर जेल में बंद हैं और विशेष न्यायाधीश विनय कुमार तिवारी ने मामले में सुनवाई के बाद पूर्व विधायक अनंत सिंह को बरी कर दिया है। उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है। बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की सीट शेयरिंग पर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का बयान सामने आया और कहा कि सारी बातें पहले तय हो जाएगी। एक बात समझ लीजिए कि सीट बंटवारे पर Bihar में कोई कठिनाई नहीं है। सीट में पार्टी बदलने वाले नेताओं पर तंज कसा और कहा कि दिक्कत तो वहां होने वाला है जो लोग बीजेपी में गए हैं। बता दें कि लालू की जमानत रद्द करवाने वाले सीबीआई की याचिका पर तेजस्वी ने कहा कि कोई नई बात नहीं है और Bihar की जातीय गणना के बाद बीजेपी वाले बौखलाए हैं। बड़ी Bihar में लगातार तीन दिनों तक कॉलेज नहीं आने पर नाम काटने का आदेश जारी, छात्रों को एडमिट कार्ड भी मिलेगा शर्तों पर। Bihar में सरकारी स्कूलों की तरह ही अब राज्य के विश्वविद्यालयों एवं कॉलेजों में लगातार तीन दिनों तक अधिक अनधिकृत रूप से गैर हाजिर विद्यार्थियों के नाम काटे जाएंगे। ऐसे विद्यार्थियों के रजिस्ट्रेशन भी रद्द किए जाएंगे। इसके साथ ही विश्वविद्यालय परीक्षाओं में बैठने के लिए कम से कम पचहत्तर फीसदी उपस्थिति वाले छात्र छात्राओं को ही एडमिट कार्ड दिए जाएंगे। Bihar में अब स्कूलों की तरह कॉलेजों और यूनिवर्सिटी में भी उपस्थिति को लेकर सख्ती बरती जाएगी। हालांकि शिक्षा विभाग ने साफ कर दिया है कि नाम काटने के पहले लगातार तीन दिनों से अधिक अनधिकृत रूप से गैर हाजिर विद्यार्थियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया जाएगा और अगर जवाब जो है संतोषजनक नहीं आया तो नाम काटने की कार्रवाई की जाएगी।